नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ मिथुन राशि के जातकों के लिए मार्च 2021 का राशिफल। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि मिथुन राशि के जातकों के लिए मार्च का महीना कैसा जाएगा। मैं आपको ये जो राशिफल बता रही हूँ वो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। जैसे देखिए, ये मिथुन राशि की कुंडली है। ये मिथुन राशि की कुंडली इसलिए है कि जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर तीन नंबर का अंक लिखा हुआ है। इसी प्रकार अगर आपकी जन्म कुंडली में भी जहाँ चंद्रमा लिखा है, अगर वहाँ तीन नंबर का अंक लिखा हुआ है तो इसका अर्थ यह है कि आपकी जो चंद्र राशि, जो जन्म की राशि है, वो मिथुन बनती है और आप ये वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम देखें कि मिथुन राशि के लिए मार्च के महीने में ग्रहों की क्या स्थिति रहेगी, जो नौ ग्रह हैं वो किस हिसाब से चलेंगे। माह का जब आरंभ होगा तो वृश्चिक राशि में केतु होंगे आपके छठे भाव में और आपके अष्टम भाव में देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज और बुध की युति होगी जो रहेगी दस मार्च तक। और ग्यारह मार्च के बाद बुध जो है कुंभ राशि में चले जाएंगे और वहां पर उनकी ग्यारह मार्च से लेकर तेरह मार्च तक सूर्य व शुक्र के संग युति हो जाएगी नवम भाव में। चौदह मार्च के बाद सूर्य और शुक्र जो है आपके दशम में आ जाएंगे मीन राशि में। आपके लाभेश मंगल वृषभ राशि में चल रहे हैं राहु के साथ द्वादश भाव में। तो ये तो है ग्रहों की पोजीशन मिथुन राशि के जातकों के लिए। मिथुन राशि के जातकों के लिए मार्च का महीना कैसा है, अगर हम बात करें, सबसे पहले हम देखते हैं कि मिथुन राशि का ओवरऑल समय कैसा चल रहा है। जैसे मैंने अपनी वीडियो बनाए थे वार्षिक राशिफल के, मैंने उसमें बताया था कि मिथुन राशि इस समय शनि की ढैया से गुजर रही है। शनि की ढैया उसे को कहते हैं जब चंद्रमा से अष्टम भाव में शनि चलता है। तो मिथुन राशि के अष्टम भाव में मकर राशि है और इस समय उसमें शनि चल रहा है। अब इसमें देखने वाली बात है कि खाली अष्टम की ढैया नहीं है, इस समय जो वर्तमान में गोचर बना हुआ है बीस नवंबर दो हज़ार बीस से जो गोचर आया है उसमें शनि के साथ देवगुरु बृहस्पति भी अष्टम में चल रहे हैं और मार्च के महीने में आपके लग्नेश और चतुर्थेश बुध भी अष्टम में होंगे। यानी देखिए आप कि आपके लग्नेश और चतुर्थेश बुध अष्टम में हैं, आपके आपका भाग्येश अष्टम में है और आपका सप्तमेश और आपका दशमेश गुरु अष्टम में है। तो मिथुन राशि के लिए मेरा ये मानना है थोड़ा सा कठिन समय है। सबसे पहले हम बात करें मिथुन राशि के उन जातकों की जो जॉब करते हैं, खासकर विशेषकर वो जो कि प्राइवेट जॉब में है, क्योंकि प्राइवेट आप जॉब में जब जातक काम करता है तो वो हमेशा तैयारी में रहता है कि जहां उसको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले वो उसको अवेल कर ले। और कई बार ऐसा भी होता है कि प्राइवेट जॉब में जॉब करते करते हमारे पास अचानक प्रॉब्लम भी आ जाती है, तो हमारे मन में मानस आता है कि हम जॉब बदलेंगे। लेकिन मैं मिथुन राशि के जातकों को कहूँगी कि मार्च का महीना जॉब बदलने के लिए सही नहीं है, क्योंकि अब उनको मार्च के महीने में और इंतजार करना पड़ेगा। हाँ, छः अप्रैल के बाद जो देवगुरु बृहस्पति आपके कुंभ राशि में आ जाएंगे आपके भाग्य भाव में, वो समय आपके लिए जॉब बदलने के लिए बहुत अच्छा रहेगा छः अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के बाद। इसलिए मिथुन राशि के बाद जातकों को जॉब बदलने का विचार इस समय नहीं करना। आप जो जॉब कर रहे हैं उसी जॉब को करते रहिए।
और जो सरकारी नौकरी में है उनको ध्यान रखने की बात है, क्योंकि जब शुक्र दशम पे गोचर करता है, चौदह मार्च के बाद शुक्र जो है दशम भाव पे गोचर करेगा, क्योंकि शुक्र का दशम भाव पे गोचर कई बार कार्य में बाधा डालता है और यहाँ पर दशमेश भी आपका अष्टम में गया हुआ है। तो जो सरकारी नौकरी में इस बात का ध्यान रखें कि अचानक ही उनका कहीं ना कहीं ट्रांसफ़र होने की संभावना बनती है। तो अगर आप चाहते थे कि आपका ट्रांसफ़र हो जाए तो कोशिश करें कि आपका ट्रांसफ़र सही जगह हो जाए, लेकिन क्योंकि समय नेगेटिव है तो हो सकता है ट्रांसफ़र ऐसी जगह हो जहाँ जाना आप पसंद ना करें। साथ ही साथ ही समय कुछ ऐसा है कि क्योंकि लग्नेश भी अष्टम में गया हुआ, जब लग्नेश अष्टम में चला जाता है, क्योंकि लग्नेश जो है हम है, हमारा शरीर लग्नेश है। अगर ये लग्नेश छठे में हो, अष्टम में हो या बारहवीं में हो तो हमारे डिसीजन गलत होते हैं, हमारी सोच भी गलत होती है। हम जो करते हैं वो एकदम पॉजिटिव नहीं सोचेंगे, सब कुछ नेगेटिव सोचेंगे। तो ये समय ऐसा है कि हमें कुछ ऐसा महसूस होगा जैसे समाज में हमारी मान प्रतिष्ठा कम हो गई है, हमारे कार्यस्थल पर हमारी पूछ नहीं रही है, हम जितनी मेहनत कर रहे हैं उसका हमें उतना रिवार्ड नहीं मिल रहा, कम सैलरी में हमें काम करना पड़ रहा है। तो ये सब चीज़ें आपके दिमाग में आएंगी, लेकिन इन चीज़ों से अपने को निकालने की कोशिश करिए। छः अप्रैल के बाद सारा गोचर आपके पक्ष में हो जाएगा। देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में आ जाएंगे, वो आपके लगन को देखेंगे और आपके मान प्रतिष्ठा के भाव पंचम भाव को भी देखेंगे। तो आपको बस मार्च का महीना और पाँच अप्रैल तक इंतजार करना है। व्यापारी वर्ग की अगर हम बात करें तो व्यापार के लिए, व्यापारी वर्ग से पहले हम बात करें जो जॉब में है उनके लिए कुछ बातें और बताऊंगी मैं कि ये जो चौदह मार्च के बाद सूर्य आ जाएंगे आपके दशम भाव में तो आपको कुछ राहत मिलेगी, क्योंकि सूर्य जो है वो दशम भाव का बहुत अच्छा फल देते हैं। सूर्य जो है दशम भाव में दिग्बली होते हैं। ये सूर्य जब दशम भाव में आ जाएंगे तो सूर्य का चौदह मार्च के बाद जो गोचर है, चौदह मार्च से इकतीस मार्च तक, वो गोचर आपको राहत देगा। तो उसमें आपको लगेगा कि काम की परिस्थितियां कुछ आपके लिए अच्छी हो गई। और जो टीचिंग लाइन में है उनके लिए समय अच्छा है, क्योंकि पंचमेश दशम में गया है तो जो टीचिंग के लोग हैं, जो एजुकेशन के लोग हैं, उनके लिए समय अच्छा है कि उनके लिए आप ऑप्शन खुल जाएंगे। व्यापारी वर्ग की हम बात करें तो व्यापारी वर्ग को मैं कहूँगी कि मार्च के महीने में व्यापार में किसी बड़े निवेश का जोखिम ना लें, क्योंकि जो निवेश का बड़े निवेश का जोखिम लेने का समय सही नहीं है। आप कोशिश करें मार्च के महीने में किसी नए काम की शुरुआत ना करें। इस समय देवगुरु बृहस्पति आपके अष्टम में चल रहे हैं और शनि भी अष्टम में चल रहा है और राहु जो है द्वादश में चल रहे हैं और राहु की दृष्टि गुरु पर है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो ये गुरु और राहु की जो कनेक्टिविटी बन रही है कि राहु गुरु को देख रहे हैं और गुरु राहु को देख रहे हैं, तो उसमें ध्यान रखने की बात है कि आप किसी प्रकार के कोर्ट कचहरी के मामले में बिल्कुल सावधानी रखें, हर प्रकार के झगड़े से दूर रहें। अगर आप किसी कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़ गए तो इस समय समय नेगेटिव है, आपके लिए चीज़ नेगेटिव हो जाएगी, इसलिए कानूनी उलझन में पड़ने की संभावना आपकी आती है। दाम्पत्य जीवन की अगर हम बात करें तो उसमें भी हमारे लिए सावधानी अपेक्षित है। जैसे दशम भाव का स्वामी अष्टम में गया हुआ है, इसलिए सप्तम भाव का स्वामी भी अष्टम में गया हुआ है। यहाँ पे सप्तम भाव में धनु राशि है, उसका स्वामी अपनी नीच राशि में अष्टम में गया हुआ है, जो इस बात का संकेत है कि दाम्पत्य जीवन में दो बातें हो सकती हैं, या तो आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब होगा या फिर आपका जीवन साथी से तालमेल नहीं बैठेगा, आपस में कोई लड़ाई झगड़ा हो सकता है। दोनों ही स्थिति में जीवन साथी का ध्यान रखें और कोई किसी भी बात को इतना ना बढ़ाएँ कि पता लगे आपका रिश्ता ही टूट गया, क्योंकि ये गोचर है, ये गोचर खत्म हो जाएगा, आगे चल के सारी लाइफ आपकी नॉर्मल हो जाएगी। और अगर महिलाएँ, महिला जातक हैं और पुरुष जातक हैं, उनको लगे कि समय काफ़ी ख़राब है तो वो हर शनिवार और मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करें तो वैवाहिक जीवन में उनको जो प्रॉब्लम है वो उनकी दूर होंगी। साथ ही गाय को भी रोज रोटी दें। इस माह जो है अचानक यात्रा होने की संभावना जो है बनती है। भाई बंधुओं से बात करें तो ये जो मंगल आपके द्वादश में आया है और उसकी दृष्टि आपके तीसरे भाव पर है, एक, दो, तीन, चार, ये इस बात का संकेत देता है कि भाई बंधुओं से आपके थोड़े से संबंध खराब हो सकते हैं। मिथुन राशि के जातकों को अगर मार्च के महीने में धन आने का इंतजार था तो वो धन आने की संभावना बनेगी। एक से तेरह मार्च के बीच में आपके पास धन आने की संभावना बनेगी। मैं दोबारा रिपीट करूँ कि आप किसी प्रकार का जोखिम ना लें, किसी प्रकार की दुर्घटना या चोट लगने की संभावना बनती है, क्योंकि मंगल और राहु द्वादश में बैठे हैं, दोनों ग्रह खर्चे कराने वाले हैं, खर्चों की अधिकता रहेगी। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें क्योंकि लग्नेश अष्टम में है और आपकी, क्योंकि द्वादश में मंगल है इसलिए क्रोध की मात्रा आपकी अधिक होगी। अब दूसरी वो बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप मिथुन राशि के जातक हैं तो शनि की ढैया का कोई ना कोई उपाय जरूर करें। शनि की ढैया के उपाय के तौर पे आप जो है हर मंगलवार या शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करें, आपके लिए पॉजिटिव रहेगा। और अगर आपको व्रत करने से परहेज नहीं है तो आप शनिवार का व्रत करें, शाम को शनि मंदिर जाएं, सुंदरकांड का पाठ करें और एक टाइम मीठा भोजन करें। एक टाइम मीठा भोजन का अर्थ है कि उस दिन आपको बिल्कुल भी नमक का सेवन नहीं करना, ना काला नमक ना सेंधा नमक, किसी प्रकार का नमक नहीं खाना। ये आप व्रत करें और अगर शुरू करें तो कम से कम सात शनिवार शुरू करें, सात शनिवार जरूर करें। और अगर आपको नौकरी में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है, लग रहा है कि नौकरी में कहीं नौकरी छूट ना जाए या नौकरी में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम ना आ जाए, तो आप जो है सात शनिवार को हनुमान जी को चोला भी चढ़ा सकते हैं। चोला चढ़ाने के लिए आपको क्या करना है कि मंदिर में, हनुमान जी के मंदिर में लेके जाना है आपको शनिवार के दिन। आपको एक तो चमेली का तेल, सिंदूर, चांदी के वर्क, पांच मोतीचूर के लड्डू और एक देसी पान का बीड़ा जिसमें पांच लौंग लगी। आप जाइए, पुजारी जो है हनुमान जी के चोला चढ़ा देगा। हनुमान जी के चोला चढ़ाने का अर्थ होता है कि जो चमेली का तेल है उसमें सिंदूर मिलाकर हनुमान जी के शरीर पर जो लेप किया जाता है उसको कहते हैं, उस पर चोला चढ़ा देना। उसके बाद उस लेप पर हनुमान जी के चांदी का बरक लगा दिया जाता है। तो इस प्रकार का जो लेप किया जाता है इस प्रकार होता है कि जैसे हनुमान जी को हमने वस्त्र पहना दिए, उसके बाद उसको जो थोड़ा सा सिंदूर है वो अपने माथे पे लगा लीजिए, आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। तो इस उपाय को अगर आप सात शनिवार करते हैं तो आपके कामों में आ रही बाधाएं काफ़ी दूर होंगी। और इसके अलावा आप अगर ये कुछ ना करना चाहें तो शनि से संबंधित वस्तुओं का दान दे सकते हैं। काली उड़द है, लोहा है, लोहे के बर्तन है, काला कपड़ा है। और कम से कम हर शनिवार को छायादान जरूर करिए कि एक, एक स्टील की कटोरी लीजिए, उसमें एक रुपये का सिक्का डालिए, तेल डालिए, सरसों का या तिल का, और उसमें अपनी छाया देखकर शनि महाराज की मूर्ति पर चढ़ाइए। तो मेरा ये मानना है कि क्योंकि शनि की अनिष्टता को हमें कम करना है तो शनि से जुड़ा कोई ना कोई उपाय जरूर करिए, तो आपकी जो काम की बाधाएं हैं वो दूर होंगी और आप ये समय को निकाल पाएंगे।
अब मैं बताती हूँ कि मिथुन राशि के जातकों के लिए मार्च के महीने में शुभ तिथियां कौन सी हैं जब चंद्रमा उनका काफ़ी पॉजिटिव होगा। अगर उस समय कोई काम करने का विचार करेंगे तो कोई ज़्यादा बड़ी कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। वो शुभ तिथियां हैं पाँच व छः मार्च, सात व आठ मार्च, चौदह व पंद्रह मार्च, सोलह व सत्रह मार्च, अठारह व इक्कीस मार्च, बाईस व तेईस मार्च, छब्बीस व सत्ताईस मार्च। वो शुभ तिथियां हैं जब हमारा चंद्रमा पॉजिटिव होगा। अगर हमें किसी भी काम का प्लानिंग करनी है तो इस काम इस समय करें तो हमें फ़ायदा रहेगा। अब मैं आपको अशुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां या बारहवां होगा, यानी चंद्रमा कन्या का, मकर का या वृषभ का होगा तो चंद्रमा नेगेटिव होगा। तो भूल कर भी इस समय जो है किसी महत्वपूर्ण काम को ना करें। वो अशुभ तिथियां आप सुनिए जो सावधानी रखने के दिन है हमारे एक व दो मार्च, नौ व दस मार्च, उन्नीस व बीस मार्च, अट्ठाईस व उनतीस मार्च। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि मिथुन राशि के जातकों के लिए मार्च 2021 का समय कैसा रहेगा। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित था। मिथुन राशि के ऊपर शनि की ढैया चल रही है और वर्तमान में देवगुरु बृहस्पति जो आपके सप्तम भाव और दशम भाव के स्वामी हैं वो भी अष्टम में चल रहे हैं शनि महाराज के साथ। तो इस समय आपको दो बातों में विशेष सावधानी रखनी है, एक तो अपने दाम्पत्य जीवन को लेकर, एक अपने कैरियर को लेकर। अपने कैरियर से जुड़ा कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन लेने का ये समय बिल्कुल नहीं है। आप जो काम कर रहे हैं उसी काम को करते रहिए। छह अप्रैल 2021 को जब देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश करके आपके भाग्य भाव में आ जाएंगे, जहां पर उनका गोचर हमेशा शुभ होता है, तो वो समय है कि आपको जॉब बदलनी हो या किसी नए काम की शुरुआत करनी हो, व्यापार में कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी हो, तब उस बात का विचार करिए। तो मेरा ये मानना है कि मिथुन राशि के जातक थोड़े सजग रहें, सतर्क रहें कि ऑफिस में किसी प्रकार के कोई शत्रु उनकी परेशानी में ना हो और किसी प्रकार की कानूनी उलझन से बचने की कोशिश करें। तो अगर आप इन सब चीज़ों को मानेंगे तो निश्चित रूप से आपको मार्च के महीने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।